नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर एक बहुत ही बड़े योग के बारे में। जी हाँ, अभी एक ट्रांजिट हुआ है, मरकरी का ट्रांजिट। मरकरी ने ट्रांजिट करके यहाँ पर कर्क राशि में प्रवेश किया है। मरकरी मिथुन राशि से निकल के कर्क राशि में प्रवेश किया है twenty fifth of July two zero two one को। यहीं से अगर आप देखेंगे तो जुपिटर एंड मरकरी का यहाँ पर षडाष्टक योग यहाँ पर बना है। देखिए, बुध और गुरु का षडाष्टक योग जब जब बनता है तब तब कहीं ना कहीं बहुत सारे चेंजेस होते हैं। बहुत कम लोगों को इस षडाष्टक योग के बारे में पता होता है या बहुत कम लोग इस षडाष्टक योग को प्रायोरिटी देते हैं, बट मैं हमेशा कहीं ना कहीं षडाष्टक योग को यहाँ पर प्रायोरिटी देता हूँ, क्योंकि बुध और गुरु का षडाष्टक योग और खासकर ऐसी परिस्थिति में बनना ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है। एक तरफ तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कोरोना में अभी बहुत ज़्यादा वेरिएशंस यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, बहुत ज़्यादा वेव फॉर्मेट बन रहा है इंडिया में। अब यहाँ पर कोरोना एक नया गेम खेल रहा है, कभी बहुत ज़्यादा कभी बहुत कम, एकदम से फ्लक्चुएशन दे रहा है पिछले तीन दिनों से, जो कि मैं नोटिस कर रहा हूँ यहाँ पर। और मैं उसको ग्रहों के हिसाब से कैलकुलेट करने की भी कोशिश कर रहा हूँ कि ये कहीं आगे जाके कोई बड़ा गहरा खतरनाक तो नहीं हो जाएगा, मैं वो भी यहाँ पर कैलकुलेट कर रहा हूँ, बट मुझे अभी तक भी ऐसे कोई बहुत ज़्यादा ख़राब इंडिकेशंस नहीं दिखाई देते। तो somehow things are still in the control, क्योंकि हमें अगस्त का महीना यहाँ पर देखना है और अगस्त का महीना अच्छा है। साथ ही साथ जुलाई में अभी दस दिन जो है ये रिकवरी के, ये हीलिंग के दिन चल रहे हैं, तो मुझे उसमें भी बहुत ज़्यादा ट्रबल, बहुत ज़्यादा परेशानियां नहीं दिखाई देती। और जुपिटर यहाँ पर रिवर्स पोजीशन पे है। षडाष्टक योग में आप देखिए जुपिटर वक्री है और वक्री जुपिटर समसप्तक योग यहाँ पर बनाता हुआ षडाष्टक को क्रॉस कर रहा है, कहीं ना कहीं ऐसी स्थिति यहाँ पर दिखाई देती है। हालांकि बहुत कॉम्प्लिकेटेड है तो मैं astrology में नहीं उलझा के सीधा पॉइंट की बात करता हूँ कि आखिर इस योग के प्रभाव हमें क्या-क्या देखने को मिलेंगे आने वाले दस बारह दिनों में, वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। सात अगस्त तक ये योग कहीं ना कहीं बना रहेगा और सात अगस्त तक आखिर क्या प्रभाव दिखते हैं वो आप नोट कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो चीज़ें यहाँ पर होने वाली है वो होने वाली है कृषि के ऊपर बहुत बड़ा यहाँ पर कहीं ना कहीं गहरा प्रभाव पड़ेगा इस योग का। जी हाँ, कृषि के ऊपर, खाद्य उत्पादन के ऊपर, खाने पीने के सामानों के ऊपर इसका बहुत गहरा प्रभाव यहाँ पर पड़ने वाला है। अब इसका गहरा प्रभाव पड़ेगा खाने के ऊपर तो वो होगा क्या कि खाना महंगा हो सकता है। भारत में कि सिर्फ और सिर्फ भारत की बात नहीं कर रहा, पूरे विश्व की बात कर रहा हूं। और विश्व में उत्तर दिशा की तरफ तो खाना महंगा होगा ही होगा। तो उत्तर दिशा में जो भी जगह है, चाहे वो भारत में हो चाहे भारत के बाहर हो, यूरोपियन कंट्रीज में भी खाना कहीं ना कहीं महंगा हो सकता है। खाने की कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा परेशानियां यहाँ पर हो सकती है, प्रॉब्लम्स हो सकती हैं।
खाना वेस्ट ज़्यादा जा सकता है, उसके कारण से भी दिक्कतें परेशानियां हो सकती हैं। खासकर नॉनवेज फूड पर तो एक बहुत बड़ा गहरा यहाँ पर प्रभाव पड़ेगा ही पड़ेगा। नॉनवेज फूड और स्पेशली खाद्य पदार्थ, हर तरह का खाना, उसमें तो यहाँ पर दिक्कतें परेशानियां देखने को ही मिलती है। दूसरी चीज़, आपने मेरी एक भविष्यवाणी और सत्य होते हुए यहाँ पर देखी होगी कि हमने पहले भी कहा था कि जैसे ही जुलाई क्रॉस होता हुआ नजर आएगा वैसे ही Education सिस्टम में कुछ न कुछ रिजल्ट्स यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएंगे। बहुत सारी ऐसी स्टेट्स हैं जहाँ पर Education को लेके स्टेप्स बढ़ा दिए गए हैं और खुलने के चांसेस यहाँ पर बन रहे हैं। And now this is the Shadashtak Yoga जो कि आपको Education सिस्टम को अच्छा बनाने में भी यहाँ पर मदद करने वाला है। जी हाँ, Education सिस्टम को यहाँ पर ये षडाष्टक योग मदद करने वाला है और वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता हुआ दिखाई देता है। तो डेफिनेटली Education सिस्टम में वो सभी लोग जो बहुत ज़्यादा परेशान थे Education को लेके, उन्हें यहाँ पर कुछ राहत की सांस देखने को मिलेगी और कुछ अच्छे लेवल पे हमारे देश में Education को डिज़ाइन किया जाएगा, कुछ अच्छे रिजल्ट्स यहाँ पर निकाले जाएंगे और बहुत अच्छे यहाँ पर रास्ते Education को देख के, के राह में दिखते हैं। दूसरी चीज़, स्पिरिचुअलिज्म थोड़ा सा बढ़ जाएगा, मतलब कि आध्यात्म में आप सभी थोड़ा सा अपने आप को ज़्यादा इंक्लाइन करेंगे, चाहे सावन का महीने की वजह से हो सकता है या फिर किसी और वजह से भी हो सकता है, बट गुरु और बुध के षडाष्टक योग में ये पावर होती है कि वो इंसान के अंदर एक स्पिरिचुअल पावर को जागृत करता है। तो आप सभी के अंदर भी स्पिरिचुअल पावर जागृत होने का चांसेस यहाँ पर क्लियरली दिखाई देता है। उम्मीद करूंगा कि आप सभी भी स्पिरिचुअली अपने आप को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होते हुए देखेंगे और अपनी इनर पावर को बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होते हुए महसूस करेंगे। एंड कहीं पर भी ये रिजल्ट आपको नेगेटिव नहीं देगा, यही मैं यहाँ पर देखता हूँ। तो ये हो गई एक और चीज़। अब यहाँ पर और क्या हो जाएगा, तो अगला पॉइंट जो यहाँ पर आता है वो आता है आपकी सेविंग्स जो होती है वो धीरे धीरे ख़त्म होती है, या फिर आप कोई चीज़ बहुत जल्दी खरीदना चाहते हैं। अभी देखिएगा ये जो दौर आ रहा है, इस दौर में गैजेट्स खरीदे जाएंगे, ज़्यादातर गैजेट्स को आप खरीदेंगे, ज़्यादातर इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को आप खरीदेंगे। आप कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स की तरफ अपने आप को मुड़ते हुए ज़रूर देखेंगे। किसी का मोबाइल चेंज होगा, किसी का गाड़ी चेंज होगा, कोई गाड़ी खरीद, एनीथिंग यू कैन परचेज और anything you want to purchase you can go in this direction right now, because ये समय खरीदारी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और पैसा अगर खर्च ही करना है तो क्यों ना सही जगह पर खर्च किया जाए, क्यों उसको ख़राब जगह पर खर्च करें। तो ये योग यहाँ पर भी आपको मदद करेगा। एक और बहुत अच्छी चीज़, षडाष्टक योग। एक तरफ देखोगे तो बुध जो है वो शत्रु राशि में है, अगर हम इस तरह उसको देखें इस तरह से तो Mercury is going to the enemy house, because moon is enemy for the Mercury, तो Mercury is going to the enemy house. Jupiter is going to the Saturn house, from the Saturn to Saturn transit है यहाँ पर, तो वो भी कहीं ना कहीं इस योग को परिवर्तित करता है। बट स्टिल यहाँ पर लोगों का पैसा खर्च तो होता है, बट वो अच्छे काम के लिए हो सकता है, इसके पूरे पूरे चांसेस यहाँ पर बनते हैं।
यहाँ पर दो चीज़ें जो हैं वो और हो सकती हैं और कहीं ना कहीं मुझे इंडिकेशंस दिखते हैं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ दो चीज़ें और क्या हो सकती हैं। पहली चीज़ यहाँ पर ये होगी दोस्तों कि जो भी काम आप करेंगे उसमें कोई ना कोई रुकावट तो आनी ही आनी है, तो स्मूथनेस गायब हो जाएगी, बहुत ज़्यादा स्मूथनेस नहीं रहेगी, किसी न किसी वजह से कोई ना कोई रुकावट यहाँ पर आती हुई ज़रूर दिखाई देती है, इसके चांसेस यहाँ पर क्लियरली दिखते हैं। सेकेंड चीज़, आप सभी थोड़ा सा इमोशनली वीक महसूस करेंगे अपने आप को, ऐसे भी पूरे पूरे चांसेस बनते हैं that emotionally you will feel weaker than in the current time period. Like जहाँ पे आप बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हैं वहाँ पर आप इमोशनली थोड़ा सा अपने आप को वीक महसूस कर सकते हैं या इमोशनल ब्रेकडाउन के चांसेस बनते हैं। खासकर रिलेशनशिप्स में आपको थोड़ा सा संभल के यहाँ पर रहना है, ऐसे चांसेस यहाँ पर आपके बनते हैं। एंड यहाँ पर मीडिया में कुछ और भी मसाला आने वाला है अभी। जी हाँ, मीडिया की कुछ बल्ले बल्ले यहाँ पर होने वाली है। एक तरह से मीडिया को बड़ा मज़ा आने वाला है यहाँ पर, क्योंकि मीडिया को मिलने वाला है ढेर सारा मसाला। बहुत जल्दी कहीं ना कहीं से कोई ना कोई मसाला यहाँ पर मीडिया तक पहुँचने वाला है और ऐसी खबरें आएंगी जो कि आपको या तो आश्चर्यचकित करेंगी या फिर आप सोचेंगे कि यार ये कैसे पॉसिबल है, या फिर वो फेक न्यूज़ भी हो सकती हैं। तो कुछ बट मीडिया में बहुत ज़्यादा फेक न्यूज़ नहीं कहूँगा, बट हाँ छोटी सी बात को एक बड़ा मुद्दा बना के बता देना, ये ज़रूर मीडिया में चलता रहेगा। ऐसे चांसेस यहाँ पे आपके क्लियर दिखाई देते हैं। तो मीडिया में भी आप देखिएगा कि कुछ इस तरह की चीज़ें हलचल होते हुए ज़रूर दिखाई देगी। ओवरऑल देखा जाए दोस्तों तो जुपिटर एंड यहाँ पर मरकरी का जो ये षडाष्टक योग है, ये कहीं ना कहीं कुछ राहत और थोड़ी सी उलझन लेके आ रहा है, परेशानी नहीं, थोड़ी सी उलझन लेके आप सभी के लिए यहाँ पर आ रहा है। बहुत जल्दी Mercury will transit to the Leo. Budh जैसे ही लियो में ट्रांजिट करेगा वैसे ही चीजें और भी ज्यादा अच्छी हो जाएंगी, क्योंकि यहाँ पर सूर्य और बुध बहुत अच्छे सपोर्टिव रोल में रहेंगे, अच्छा योग यहाँ पर बनेगा, ज़्यादा दिक्कत ज़्यादा परेशानियाँ यहाँ पर नहीं रहेगी और पूरी सृष्टि में कहीं ना कहीं एक तरह से एक अच्छा माहौल यहाँ पर बनता हुआ दिखाई देगा। जब जुपिटर अपने घर से निकलेगा तो वहाँ पर वो अच्छा है। तो आने वाला दो तीन महीने का समय जो मुझे काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पर नजर आता है। एक चीज़ नेगेटिव है तो उसके कंपैरिजन में चार चीज़ें पॉजिटिव भी हमारे साथ चल रही हैं। We should focus on the positive things and we should not focus on the negative things. If we want to see positive in our life, if we want to see positive things in front of us every day, every time, then we should think for the positive things only. So यहाँ पर ये जो योग बनता है ये आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा and you will see lot of good things over here. I am sure कि आप सभी इस योग का फ़ायदा उठाएंगे और आपकी कुंडली में भी ये योग बहुत अच्छा रहे, किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी ना हो एंड सभी जने अपने समय को बहुत आराम से निकाल पाएँ। तो जुपिटर और मरकरी का ये षडाष्टक योग आप सभी को फ़ायदा देगा एंड आप सभी को क्या करना है, अपने आप को शांत रखना है और कोरोना से बिल्कुल भी नहीं डरना है। बिल्कुल रिलैक्स रहें और अपने काम पर फोकस करें और अब अच्छी चीज़ों पर फोकस करने का समय आ गया है। तो उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पर सबके जीवन में अच्छा होना शुरू हो जाएगा।
वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पर ज़रूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा अगर आप मुझसे कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपनी कुंडली का एनालिसिस करवाना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूँ। धन्यवाद।